हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे one rank one pension पे एक और बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे। One rank one pension पे जो है अभी लेटेस्ट अपडेट आ रहा है, जिसमें कि एक बार फिर से उम्मीद जगी है कि जो पूर्व सैनिक हैं उनके पक्ष में एक बार फिर से जो है फैसला आने की उम्मीद है। और अभी इसके ऊपर क्या लेटेस्ट कार्रवाई हुई है उसके बारे में बात करेंगे। वॉइस ऑफ ex-servicemen की तरफ से अभी इस पर क्या लेटेस्ट काम चल रहा है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, बात करते हैं क्या है इस पे लेटेस्ट अपडेट, और आप यहाँ पे देख सकते हैं OROP update, review petition has been filed in HSC on 13 अप्रैल। तो एक बार 13 अप्रैल को फिर से जो रिव्यू पिटिशन फाइल किया गया है for grant of actual OROP, और उसके पीछे रीज़न क्या है कि विथ न्यू एविडेंस, इसके साथ नए एविडेंस भी डाले गए हैं। As per rule review petition is to be filed within 30 days. 30 दिन के अंदर जो है रिव्यू पिटिशन फाइल किया जाता है। There will be no chance of rectifying the HSC judgment 16 March 2020 if review is not filed. इसीलिए दोस्तों टाइमली जो है रिव्यू फाइल कर दिया गया है, नए एविडेंसेस मिल चुके हैं, उन नए नए एविडेंसेस के बेस पे जो है अब ये जो है रिव्यू जो है फाइल किया गया है उसके ऊपर फैसला होगा। तो दोस्तों ये था बेसिकली। अब एक बार फिर से जो है उम्मीद जगी है, क्योंकि, अ, within 30 days review petition file करना होता है, वो वॉइस ऑफ ex-servicemen की तरफ से कर दिया गया है। और अब जो है एक बार फिर से जो है इस रिव्यू पिटिशन पे काम होगा और OROP पे अच्छा फैसला आने की उम्मीद है। तो दोस्तों ये था आज का important update, uh, one rank one pension से रिलेटेड। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.